Hi Everyone, आज का टॉपिक उनलों के लिए जो आरिश नेगेटिव हैं, यानि कि जिनका ब्लड ग्रूप नेगेटिव है, O नेगेटिव, A नेगेटिव, B नेगेटिव, A बी नेगेटिव, लेडीज, not जेंट्स, ओके लेडीज के बात कर रहे हूं, क्यों? क्योंकि लेडीज के अ होना बहुत जरूरी है, हलांकि आपके डॉक्टर आपको समझा देंगे, आपको इतना टेक्निक्स और टेक्निकल नहीं जाने की जरूरी है, बट फिर भी एक बेसिक कंसेप्ट आपके लिए बहुत जरूरी है, तो end तक जरूरी देखे हैं, हमारी बॉड ग्रूप A, B, O औ और AB, इस तरह की चार ब्लद ग्रूप होते हैं, यह तो ब्लद A है, यह B है, यह O है, यह A, B है, यह तो होगे antigen, जो हमारी AB ब्लद ग्रूप antigen हैं, एक होता है R.H. antigen, R.H. antigen को हम D करके लिखते हैं, D positive यह D negative, अगर D positive है, तो आप A positive यह B positive यह O positive है, यह A B positive है, अगर अब माल लीजे आप यानि की जो फीमेल है वो नेगेटिव ब्लड गुरुप की है और हस्बेंट जो है वो किसी भी ब्लड गुरुप है लेकिन उनका पॉजिटिव है तो उनके पास दी आंटीजन है आपके पास दी आंटीजन नहीं है ठीक है अब आप दोनों सेक्शुली आक्टिव होते हैं और आपको बच्चा ठेर जाता है बच्चा ठेरेगा तो उसका ब्लड गुरुप क्या रहेगा वो डिपेंड करेगा कि फादर का ब्लड गुरुप अगर बी पॉजिटिव है तो क्या उनके दोनों एंटीजन में बी पॉजिटिव है या फिर एक एंट तो रहिए गा समझना, जीज जो होते हैं डॉल होते हैं हर इंसान के इंदर डॉल जीज होते हैं। दूसरा वाला भली नेगेटिव हो, अगर दोनों में पॉस्टिव होगा D antigen, तो भी हो पॉस्टिव है, एक में होगा तो भी हो पॉस्टिव हो, क्योंकि डॉमिनेंट होता है, तो अगर हस्बन में दोनों antigen positive है, निकि दोनों chromosome में DD है, तो जब आपके हस्बन के chromosome मिलेंगे, बच्चा जनमेगा, तो 100% chance होगे, कि सारे बच्चे positive होगे, ठीक है, क्योंकि हस्बन में दोनों genes, जो एक जीन इधर जाता है, एक जीन इधर जाता है, एक chromosome दूसरे एक बच्चे में जाता है, तो जो gametes है, सब में D antigen है, तो अगर हस्बन में दोनों genes positive है, तो सारे है, तो 50% बच्चे जो है negative होंगे, 50% positive होंगे, ठीक है, यह उननों को बता रही हूँ, जिनमें और हस्बन का कैरियो टाइप हो चुका है, ऐसा बहुत रेर होता है, कि हमको हस्बन का कैरियो टाइप कराना पड़े देखने के लिए, कि वो heterozygous है कि homozygous है, homozygous यानि क कि दोनों kromozygous में deantigen है, heterozygous यानि की एक में है, एक में नहीं है, तो जिसमें नहीं है, उनकी chances होते हैं कि वो 4 में से 2 बच्चों को negative पैदा कर सकते हैं, जिनमें दोनों में होते हैं, वो सारे बच्ची 100% बच्चे positive पैदा होंगे, अब दिक्कत क्या होती है, positive सारे mechanism होते हैं, pregnancy में abortion होने के main कारण ये भी होते हैं कि body उसको reject करती है, अंदर antibodies बन जाती है, उसके बाद हम अभी नहीं कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं, जो बच्चा है उसका blood group अलग है, उसका blood मा के blood से मिल रहा है, क्योंकि uterus के अंदर है, cod कि तुरू दोनों के blood mix हो रह क्योंकि मा के अंदर antigen है ही नहीं, तो मा का immune system वे वो एक्दम से active हो जागा, पुलिस वाले सारी जग जाएंगे, ये चोर कहां से आ गया, क्योंकि ये तो हमारे यहां था ही नहीं पहले, ये तो हमारा हमारी body का ही नहीं, जैसी ही वो D antigen मा के अंदर जाएगा, पुलिस वा वापिस प्लासंटे की तो बच्चे के अंदर चले गई, बच्चे के अंदर तो D antigen भरा पड़ा है, उस पर ये अटेक कर देंगी, अब बच्चे को दिक्कत हो जाएगी, जैसी इनोंने D antigen को अटेक किया, बच्चे के जो red cells है, जो RBCs हैं, जो blood बनाते हैं, वो टूटने चुरूए तो बच्चे को एनीमे हो जाएगा, बलटकी कम ही हो जाएगी, ज्यादा तूट गए तो बच्चे को जाएगी, और ज्यादा तूट गए तो बच्चे को basically heart failure, spleen खराब होना, liver खराब होना और बच्चे के death हो जाएगी, उसको बोलते हैं, हाइड्रॉप्स होंगे, अगर husband heterozygous, यानि कि एक gene positive है, एक gene negative, right, अब manage कैसे करेंगे, क्या करना होता है, जब आप pregnant होती है, आप पहली बार pregnant है, ठीक हम तीन क्याटिगरी में डिवाइड करते हैं, पहला case ऐसा है कि आप पहली बार pregnant है, और आपको पता चला आप R.H. negative है, husband R.H. positive है, इसली condition वो है कि आप second या third या fourth time pregnant है, और आपका पिछला वाला बच्चा या पिछली वाली pregnancy में complication हुई, क्योंकि आपके अंदर अल्यडी antibody बन गई, right, अब antibody कब बनती है, मैं आपको बता है, बच्चे का बलड़ जब मा के blood के अंदर आता है, बट मा के blood के अंदर और बच्चे का blood मा के अंदर आ गया, या फिर हमने कोई और procedure किया, हमने बच्चे को turn करने की कोशिच करी, उसको ECV बोलते हैं, बहुत सारी procedures होते हैं, जिसमें या फिर हलकी सी bleeding खुदी हो गई, threatened miscarriage हो गया, हलका सा blood आ गया uterus से, बच्चा survive कर गया, उस समय दवाइवाई बच्चे का blood मा की blood के अंदर जाएगा, तो antibody trigger हो जाएगी, पर छोटी मोटी थोड़ी बहुत antibody जो होती न, उसको immune system अपने आपी खतम कर देता है, वो अपने आपी खतम हो जाती, बच्चे का जड़ा सा blood आया, थोड़ी से antibody बनी, उसको immune system ने अपने आप body से निकाल दिया बहुत सारा blood आ गया, तो बहुत सारी antibody बनीगी, और यह बहुत सारी antibody अब बच्चे के अंदर जाएगी आवल के थो, यह गरबर होता है, तो पहला case अगर आप पहली बार pregnant है, तो कुछ नहीं करना है, डॉक्टर आपको बताएंगे, आप दोनों का blood group नहीं मिलता है, अगर तो 28 weeks पे हर patient को NTD का injection लगता है, यह पहले नहीं लगता था, अब लगना शुरू है कुछ सालों से, क्योंकि WHO कहता है कि 28 weeks पे injection लगाने से आप बहुत सारी antibodies को बनने से रोख सकते हैं, डिलीवरी के बाद बच्चे का blood group चेक करते हैं, अगर बच्चा negative है तो कुछ नहीं कर होंगी, ठीक है, second category यह होती है, कि second category में आपको 2-3 बच्चे पहले हो चुके हैं, लेकिन आपको अभी तो कोई problem नहीं हुई, या तो आपको पता ही नहीं था, बहुत lucky cases होते हैं, जिनको पता ही नहीं था कि RH negative हो positive जासी condition उनकी body में चल रही है, उनको और दो बच्चे हो च ठीक है, ऐसे cases को हम बोलेंगे, unimmunized pregnancy, यानि कि जो पहला case था, जिसमें आप पहली बार pregnant थी, उसमें भी unimmunized थी, क्योंकि आपने पहली बर exposure लिया है, पहली बर आपके अंदर कोई foreign body RH positive हाई है, और दूसरा case जिसमें कि already 2-3 बर exposure हो चुका है, लेकिन आपकी body के अंदर इ जाद भी antibody दिख रही है, तो जित्ता पानी डालेंगे, उत्ता हो डाली उठ होना चाहिए, आपको जादा हाई टाइटर है, तो हम बात करने इस second case की, कि इसमें immunization नहीं हुआ है, तो ये भी जैसे पहले बाला case मैनेज किया तो यही करेंगे, आपका आरिश antibody टाइटर होग कोई फरक नहीं पड़ता है, मुझे नहीं करना बच्चा, तो आगे कोई injection नहीं लगेगा डिलिवरी के बार, ठीक है, नेक्स वीडियो में मैं आपको बताऊंगी, कि अगर आपके बच्चे में कोई प्रॉब्लम होगी, पीछले वाले बच्चे में, और आपके इस बार ट मेरे से परसनल कंसल्ट करने के लिए नंबर है, इस पर वाटसाप करीए, कॉल मत करीए, प्लीस सैले नंबर है, और ने तो वेबसाइट पे आप कंसल्टेशन बुक करा सबते हैं, तैंक्यू